हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका GK with Azeem YouTube channel में। दोस्तों आज का जो हमारा टॉपिक होगा वो आरआरबी न्यूमेरिकल वाला होगा, ग्रुप डी का। ग्रुप डी का ये न्यूमेरिकल होगा और दिसंबर का, दिसंबर 2018 वाले का ये पार्ट टू है। मैंने इसको पार्ट टू वाला कर दिया, वन वाला हो चुका है। अगर आप जानना चाहते हैं कि 2018 में न्यूमेरिकल के ग्रुप डी में किस तरह के प्रश्न आए थे तो मैंने वो वाला वीडियो कराया है, ठीक है। और इसके बारे में न्यूमेरिकल चाहते हैं कि चैप्टर वाइज मुझे मिल जाए तो आप ई बुक चाहें तो डाउनलोड कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में दिया गया है लिंक। और ये जो मैं pdf पढ़ा रहा हूँ, ये जो है ये पेपर जो जो मैं करा रहा हूँ हल, इसका pdf आपको ये, ये GK with Azeem Telegram channel पे आपको ये मिलेगा, वहाँ पे ये वाला भी मिल जाएगा और ये हल रहेगा ये भी। और अगर चाहते हैं कि चैप्टर वाइज हल मिले तो आपको वो बुक लेना पड़ेगा, वो आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया लिंक, वहाँ से चाहें तो डाउनलोड कर लीजिएगा। और वन वाला मैं करा चुका हूँ, नीचे लिंक है, आप चाहे तो जाके उसको भी देख लीजिए, या प्लेलिस्ट में चले जाइए ग्रुप डी न्यूमेरिकल, वहाँ पे मैंने चैप्टर वाइज कराए हैं बहुत से सवाल, चाहे तो आप जाकर वहाँ से भी इसको देख लीजिए। करते हैं शुरू। पहला सवाल, 10 केजी द्रव्यमान की एक गोली 1000 मीटर प्रति सेकंड के आरंभिक वेग से राइफल से निकलती है और पृथ्वी, पृथ्वी दो बार हुआ है, एक वाला हटा दीजिएगा, पृथ्वी पर समान स्तर पर 500 मीटर प्रति सेकंड के वेग से टकराती है। वायु के प्रतिरोध का सामना करना, प्रतिरोध का सामना करके यह किया गया कार्य इतना होगा। मान लीजिए कोई बंदूक है यहाँ पे, इस तरह की कोई छोटी सी एक बंदूक है मान लीजिए कोई भी, और इससे गोली दाग दी गई है। उस टाइम उसका वेग था 1000, और जब वो हवा के साथ कहा गया है कि ये वायु के साथ, यानी वायु में जब वो घर्षण करता है तो उसका वेग जाहिर सी बात है घट जाएगा, और वो घट के हो जाता है 500। और गोली का वेट दे दिया हुआ है कितना, 10 ग्राम। तो पूछता है कि जब 1000 था 500 हुआ, तो जाहिर सी बात है जब छूटा तो एनर्जी ज़्यादा थी, उसके बाद घर्षण करके हो गया 500 मीटर प्रति सेकेंड हो गया, यानी उसकी एनर्जी घट गई। तो जितनी घटी है एनर्जी वही कार्य होगा, वही क्या कहलाएगा, किया गया कार्य है। तो इसको हम निकाल लेते हैं, ये बहुत आसान है। सबसे पहले हम लोग देखते क्या हैं कि पहला, हम पहले इसकी एनर्जी क्या थी, ई वन हम मान लेते हैं, ई वन मान लेते हैं। सब एक चीज़ और है, पहले आप इसे भी जान लीजिए, एम बराबर कितना दिया हुआ है, एम बराबर आप 10 ग्राम दिया हुआ है ना ये, तो एम बराबर कितना होगा, 10 पे माइनस तीन के जी होगा अब, ठीक, इसका ध्यान देना है आपको। तो सबसे पहले ई वन बराबर, ई वन बराबर कितना होगा, तो यहाँ पे दिया एक बटा दो एम वी स्क्वायर, इसकी पहली मतलब एनर्जी क्या रही होगी, तो बराबर एक बटा दो एम का मान दिया है दस पे माइनस तीन गुणे दस पे माइनस तीन होगा गुणे दस के घात कितना हो जाएगा, एक हज़ार का वर्ग हो जाएगा। आप जब इसको हल करेंगे पूरा काट उठ कर, तो पूरा हल करने पे आएगा ये पाँच गुणे दस के घात दस के घात तीन आएगा, ये आएगा तीन जूल एनर्जी थी जब ये एक हज़ार पे था। अब निकाल लीजिए ई टू, एक बटा दो एम वी स्क्वायर, तो एक बट तो बराबर क्या होगा, एक बटा दो एम का मान भी वही रहेगा, ये चेंज नहीं होगा, दस पे माइनस तीन के जी और गुणे पाँच सौ का क्या है इसका वेग का वर्ग हो जाएगा। इसको जब आप हल करेंगे आप ना तो ये आएगा बारह सौ पचास जूल आएगा। ये आप करिएगा इसे हल, दोनों को लगेगा समय इतना, आप कर सकते हैं। अब इसको क्या करेंगे आप, E one minus E two कर दीजिएगा, जो पहले एनर्जी थी अब थी, वही घर्षण के कारण जो वेग कम होगा वही किया गया कार्य होगा। तो आप इसको पाँच, इसको हज़ार मान लीजिए, इसमें से घटा दें कितना, बारह सौ पचास। जब आप इसको घटाएंगे आप बारह सौ पचास ना, तो ये आएगा सैंतीस पचास आएगा, ज़ीरो ज़ीरो, ये हो गया पाँच और ये घट गया दो, तो दो यहाँ से नौ था तो सात हो गया, और यहाँ पे चार था, चार में से एक गया सैंतीस, तो तीन हज़ार सात सौ पचास जूल होगा, ये जूल होगा। अब इसका ऑप्शन जो होगा वो डी वाला सही होगा, ये वाला। आगे एक दशमलव पाँच मोल सी ओ टू में कितने ग्राम होंगे। देखिए ये सवाल लगाने के लिए देखिए मैंने मोल पर करवाए हैं सवाल, आप चाहें तो जाके उसे देखिए, मैंने उस पर वीडियो भी बनाया है, नीचे लिंक भी दिया हुआ है, प्लेलिस्ट में भी है, वहाँ पे आपको रसायन विज्ञान के न्यूमेरिकल मिल जाएंगे और अणुभार निकालना भी आपको मैंने बताया है वीडियो में। अगर आप नहीं देखे हैं तो जाके उसे भी देखिए। जब तक आप मोल कॉन्सेप्ट में वो वीडियो नहीं देखेंगे आप ये सवाल लगा नहीं पाएंगे, है बहुत आसान। तो देखिए इस तरह के सवाल को लगाने के लिए सबसे पहले सी ओ टू का क्या कर देंगे आप, आणविक भार निकालेंगे, तो C प्लस ओ गुणे दो हो जाएगा, तो ये हो जाएगा बारह प्लस कितना होगा बत्तीस बराबर कितना हो जाएगा चौवालीस, ये चौवालीस होगा। तो अब आप कह सकते हैं कि एक मोल, ये देखिए ये जो चीज़ है आपको समझ में नहीं आएगी जब तक आप वीडियो नहीं देखेंगे या पढ़े होंगे बुक से नहीं। मैंने वीडियो बिल्कुल शॉर्ट में बनाया है और लगभग तीन चार वीडियो हैं और मैंने प्रश्न भी कराए हैं, हल देख लेंगे, आपको कभी दिक्कत नहीं होगी। एक मोल बराबर में कितने होते हैं, चौवालीस ग्राम सी ओ टू होगा, या सी ओ टू के चौवालीस ग्राम में एक मोल होगा। इसलिए एक दशमलव पाँच में कितने होंगे, तो चौवालीस गुणे एक दशमलव पाँच गुणा कर देंगे, गुणा करेंगे तो आएगा छाछठ ग्राम। ये होता है मोलर द्रव्यमान होता है, चौवालीस ग्राम में एक मोल होता ही है ये। ठीक, अणुभार निकालने का तरीका मैंने बताया, चाहे तो आप जाके उसको देखिएगा। तो इसका ऑप्शन जो होगा वो छाछठ ग्राम बी वाला सही होगा। इसका ऑप्शन कौन सा होगा, बी सही होगा।
आगे, जब 100 न्यूटन का एक बल 50 केजी के एक वस्तु पर लगाते हैं तो उत्पन्न होने वाला त्वरण क्या होगा? तो देखिए इसे, इसमें जो जो दिया है लिख लिख लीजिए। एफ बराबर दिया है 100, एम बराबर दिया हुआ है 50, ज्ञात क्या करना है हमें ए, तो होता ही है एफ बराबर होगा, एफ बराबर एफ बराबर एम ए, इसलिए ए बराबर एफ बटा में एम, एफ का मान दिया है 100, एम का मान दिया है 50, कितना होगा 2 मीटर प्रति सेकेंड। इसमें देखिए ऑप्शन, इसका ऑप्शन जो होगा वो सी सही होगा। 20 केजी द्रव्यमान की वस्तु पचास पाँच मीटर प्रति सेकेंड की गति के साथ चलती है, गतिज ऊर्जा क्या होगी? देखिए एम बराबर दे दिया है 20, जो दिया होता है लिखाना, उसको लिखा जाना चाहिए पहले। वी का मान दिया है 5, एनर्जी कितना होगा, काइनेटिक एनर्जी एक बटा दो एम वी स्क्वायर बराबर एक बटा दो, एम का मान इसमें दे दिया है 20 गुणे वी का मान दिया है 5 का वर्ग, तो कितना होगा 10 गुणे कितना होगा 25 बराबर 250 जूल होगा इसमें। अब जूल वाला देखिए पास्कल भी दिया है, नहीं तो ये वाला होगा, डी वाला सही होगा। अगला ऑप्शन, एक लड़के ने एक चट्टान के पास ताली बजाई, 3 सेकंड बाद उसे प्रतिध्वनि सुनाई दिया। यदि ध्वनि की गति 346 मीटर प्रति सेकंड है, दे दिया है, तो वह लड़का चट्टान से कितनी दूरी पर है? सबसे बड़ी चीज़, एक लड़का था, मान लीजिए यहाँ कोई चट्टान था इतना बड़ा, और एक लड़का यहाँ था, यहाँ से इसने ताली बजाया और तरंग ऐसे गया और लौट के पुनः सुनाई दिया प्रतिध्वनि। इस काम में इस ध्वनि को जाके यहाँ से आने में टी बराबर कितना लगा, 3 सेकेंड लगा है, समय लगा है ये। तो अब हम और इसकी चाल हम लोग और कितनी स्पीड से गया था, तो 346, यानी जाने या आने में समय को हम निकाल लें और इसमें गुणा कर दे तो हम ज्ञात कर लेंगे दूरी। तो अब ये जा कर आने में है, ठीक है, या तो जाने में या तो आने में कितना होगा समय, तो कितना होगा, तो टी बराबर तीन बटा में दो बराबर एक दशमलव पाँच होगा, ये होगा समय। तो दूरी बराबर होता है, दूरी बराबर होगा चाल गुणे समय होगा। चाल दिया है तीन सौ छियालीस गुणे समय दे दिया है वन पॉइंट फाइव, यानी डेढ़ मिनट का समय लगेगा। ये ये तो जाके आने का है ना, इसका आधा होगा, या तो जाए या तो आए। तो इस तरह से दूरी गुणा कर देंगे, जब आप गुणा करेंगे दोनों का तो आएगा पाँच सौ उन्नीस आएगा ये, और ये होगा मीटर में होगा। अब देखिए इसमें 500 मीटर, ये डी वाला होगा ऑप्शन इसका सही।
पांचवा, एक कार की चाल पाँच सेकेंड में छत्तीस किमी प्रति घंटा से चौवन किमी प्रति घंटा हो जाती है, त्वरण क्या होगा? अब देखिए इसमें ये सेकेंड दिया हुआ है जबकि ये किमी में दिए हैं दोनों, तो अब इन दोनों को आप क्या करेंगे, बदलेंगे। तो पहला u बराबर, u बराबर कितना दिया है, छत्तीस प्रारंभिक वेग, तो इसको हम लोग कर लेंगे इसमें मीटर प्रति सेकंड में, तो छत्तीस मीटर प्रति सेकंड में करने के लिए पाँच बटा अट्ठारह का गुणा कर देंगे, और किमी प्रति सेकंड में करने के लिए मीटर को अट्ठारह बटा पाँच से कर देते हैं गुणा। तो ये u बराबर कितना आ जाएगा, ये कट जाएगा इससे दो बार, तो ये कितना दस मीटर प्रति सेकंड होगा। ठीक, ये हो गया। अंतिम वेग v बराबर कितना दिया हुआ है, चौवन, तो चौवन गुणे पाँच बटा अट्ठारह कर देंगे, तो v बराबर कितना आ जाएगा, ये तीन बार जाएगा पंद्रह हो जाएगा मीटर प्रति सेकंड। ये एक हमें मिल गया और हमको एक ये वाला मिल गया दस वाला। ठीक है, तो दोनों हमको मिल गए। अब हम इसमें निकाल लेंगे और t बराबर दिया ही हुआ है, तो फार्मूला हमारा होगा v बराबर u प्लस ए टी। ठीक है, तो हम रखेंगे v का मान इसमें दिया हुआ है, v का मान है पंद्रह, इसमें हम v का मान रखेंगे पंद्रह बराबर दस प्लस ए गुणे t का मान कितना दिया है पाँच, इसलिए पाँच ए बराबर घटा देंगे पंद्रह माइनस दस हो जाएगा, इसलिए ए बराबर पाँच बटा में पाँच, इसलिए ए बराबर एक मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर होगा। ये आएगा भाई। और इसका ऑप्शन जो होगा वो यहाँ देखिए एक मीटर प्रति सेकेंड ये होगा, बी वाला होगा। अगला, एक आदमी 20 केजी का भार भूमि से पाँच सेकेंड पाँच मीटर की ऊंचाई तक उठाता है, उसके द्वारा किया गया कार्य, किया गया कार्य होता है बर, ई बराबर ऊर्जा बराबर एम जी एच, स्थितिज ऊर्जा। जब कोई चीज़ को आप ऊपर लेके जाएंगे तो स्थितिज ऊर्जा वाला सूत्र लगेगा। इस पर मैंने वीडियो बनाया है ऊर्जा पर, ऊर्जा के प्रकार क्या है, सब पे मैंने बनाया है, आप चाहे तो वीडियो देखिए। अगर आप ग्रुप डी की तैयारी करते हैं तो इस पर सब वीडियो बना हुआ है, आपको कुछ भी नहीं करना है। तो एम का मान इसमें दिया है बीस गुणे, इसमें जी का मान रहेगा दस, नहीं दिया है तो लिख लेंगे दस, दिया है तो ठीक है दस, पाँच कितना है इसका मीटर, तो कितना हो जाएगा ये पाँच मीटर हो गया, तो ये हो जाएगा ये दो सौ और गुणे पाँच कितना हो जाएगा एक हज़ार होगा, ये एक हज़ार जूल होगा। अब एक हज़ार जूल न्यूटन है, कल ये कूलाम भी दे दिया, ये देखिए कहाँ होगा पास्कल, ये है सी वाला, इसका ऑप्शन सी सही होगा।
CO2 के 20 ग्राम को मोल में कैसे व्यक्त करेंगे, ठीक उसका उल्टा सवाल, दूसरे का ठीक उल्टा ये सवाल है। तो CO2 को ग्राम में कैसे व्यक्त करेंगे, तो देखिए सबसे पहली चीज़ हम आणविक द्रव्यमान निकालेंगे CO2 का। CO2 बराबर C, इसका आणविक द्रव्यमान C plus O two, O गुणे दो, ये होगा बारह प्लस सोलह गुणे दो, बारह प्लस बत्तीस, ठीक। अब देखिए, अब ये चौवालीस ग्राम CO2 में एक मोल होते हैं, एक मोल होंगे, इसलिए एक ग्राम CO2 में कितने मोल होंगे, तो एक बटा में चौवालीस मोल। इसलिए 20 ग्राम में CO2 में कितने मोल होंगे, तो एक बटा में चौवालीस गुणे बीस मोल कहेंगे इसे। कट जाएगा ये, जब आप भाग देंगे इसे तो ये आएगा एक बटा में दो दशमलव दो आएगा। आप देख लीजिएगा भाग देके, ये दो से कट जाएगा लास्ट में, दो दो से कट के वन वन पॉइंट टू मोल आएगा, ठीक है, मोल आएगा। अगर अगर ये पूछे कि अणुओं की संख्या, तो आप छः दशमलव जीरो दो दो गुणे दस पर तेईस से गुणा करेंगे आप, लेकिन केवल ये एक मोल होता है, एक मोल बराबर होता है ये, लेकिन ये हमें नहीं, केवल मोल पूछा है। तो आप इसमें देखिए कौन सा होगा, चार है, दो है, वन बाई टू। आंसर में यही दिया हुआ है, डी वाला वन पॉइंट टू लगभग इसके करीब है, तो इसको डी वाला को ही मान लेंगे हम, ठीक है। आठवां सवाल, एक लड़के द्वारा गुरुत्वाकर्षण के विरुद्ध किए गए उस कार्य की मात्रा कितनी होगी जिसमें तीन के जी वजन वाली साइकिल को समतल से सड़क पर 10 मीटर की दूरी तक ले जाता है, जहां जी बराबर नौ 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 दशमलव आठ। अच्छा सवाल है। सबसे बड़ी चीज़ एक साइकिल है, मान लीजिए ये एक सतह है और एक साइकिल सवार जो है मान लीजिए ऐसे है, और ये जो है साइकिल सवार है, इस पे लड़का बैठा हुआ है और इस बैठ के इसको चला रहा है। कहता क्या है कि तीन के जी वाली साइकिल को लेके जा रहा है, इस तरह से गति कर रही है और गुरुत्वाकर्षण के विरुद्ध विरुद्ध कार्य करता है, उस कार्य की मात्रा कितनी जो इतने तीन के जी साइकिल वाली को समतल सड़क से दस मीटर दूरी तक लेके जाए, और यहाँ से मान लीजिए लेके गया यहाँ तक, ये दूरी हो गई दस मीटर।
किया गया कार्य क्या होगा? तो भाई जाहिर सी बात है कि ये आकर्षण गुरुत्वाकर्षण बल किधर लगता है, इधर। गुरुत्वाकर्षण बल का मान कितना है, इधर। ये आकर्षण बल नीचे लगा, विस्थापन किधर हुआ, इधर। हम देख रहे हैं गुरुत्वाकर्षण बल इधर लगेगा, विस्थापन होगा इधर। एंगल कितना का बना, नब्बे अंश। और आप जानते हैं कि W बराबर होता है, W बराबर एफ डी कॉस थीटा होगा। अगर थीटा बराबर होगा नब्बे होगा, नब्बे होगा तो F इंटू डी गुणे कॉस का मान क्या हो जाएगा, इसका कॉस नब्बे का मान भी क्या होता है, जीरो होता है। ये जीरो हो जाएगा, सब जीरो हो जाएगा। इसलिए किया गया कार्य भी क्या होगा, जीरो। कार्य क्या होगा, जीरो होगा। तो ये वाला ऑप्शन इसका ए वाला सही होगा। एक वस्तु का भार दस न्यूटन, एक वस्तु का भार दस न्यूटन ने पृथ्वी पर पर इसका द्रव्यमान इतना होगा। भार दे दिया है, भार क्या दिया है, W बराबर एम जी होता है। W कितना है, अंठानबे गुणे द्रव्यमान कितना होगा, m और जी का मान नौ दशमलव आठ। ठीक, इसलिए भार देखिए, भार और द्रव्यमान में फ़र्क है। भार एक बल है, द्रव्यमान क्या है, पदार्थ की मात्रा होती है उसकी। ठीक है, और इसको कमानीदार तुला द्वारा और इसको भौतिक तुला द्वारा मापते हैं। भार क्या है, परिवर्तनशील है, हर जगह चेंज होगा, जबकि द्रव्यमान कभी भी परिवर्तित नहीं होता है। कहीं चले, चांद पे चले जाइए या कहीं चले जाइए, लेकिन भार हर जगह चेंज, क्योंकि ये बल है और इसका मान होता है डब्लू बराबर एम जी होता है। तो अंठानवे, तो इसलिए एम बराबर भाग दे देंगे अंठानवे बटा में नौ दशमलव आठ, इसलिए एम बराबर कितना होगा, दस के जी होगा। इसका ऑप्शन देखिए, दस दस के जी, दस के जी दो दो हो हुआ है इसमें। देखिए एक सौ भी यहाँ पे दे दिया ये वाला, तो मान लीजिए बी वाला इसमें एक सही है। देखिए द्रव्यमान और भार दोनों में ज़मीन आसमान का फर्क है, ये एक बल है। द्रव्यमान क्या, द्रव्यमान क्या है, ये मात्रक इसका होता है केजी होता है मात्रक, जबकि भार का मात्रक किलोग्राम भार या न्यूटन होता है। ये एक बल है, बल उसी तरह जैसे W बराबर होता है ना m इंटू जी या F बराबर एम ए, तो ये m है, m हो गया, आई ए क्या हो जाते हैं, त्वरण होते हैं, इसलिए अलग है। ठीक है, तो इसको आप समझते रहिएगा। ठीक है, तो इसका ऑप्शन जो होगा वो इसमें तो मिसप्रिंट हो गया है, के जी के जी दिया है दोनों, तो ये वाला आप बी वाला इसको जान लीजिए, या ये भी सही होगा दोनों। तो ठीक है, ये कुल दस सवाल थे और इस तरह के सारे सवाल और भी आएंगे आगे। तो मुझे उम्मीद है कि आपको इस वीडियो से कुछ न कुछ लाभ हुआ होगा, फ़ायदा हुआ होगा। फ़ायदा हुआ है तो आप मेरे इस GK with Azim Telegram channel को आप करिएगा सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करिएगा।
और आगे और भी वीडियो हैं वो आएंगे। तो ठीक है, अब तक मिलते हैं हम लोग अगले एक वीडियो में। तब तक के लिए अलविदा, जय हिंद।